नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। काफ़ी छोटा रखेंगे क्योंकि खा, खास कुछ डिस्कस करने को है नहीं। तो सबसे पहले देखेंगे जो हमने एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है। तो देखिए यहाँ पर आ, मैंने आपको कल ये चीज़ बोली थी कि BANKNIFTY एक आइडियल कैंडिडेट है मार्केट में ट्रेड लेने के लिए, ठीक है। उसके लिए मैंने हम Nifty में हमने ये डिस्कशन किया था कि बस इस ट्रेंड लाइन से अगर मार्केट नीचे जाता है तो आप एक बेरिश ट्रेड प्लान कर सकते हैं। और पहले ही पंद्रह मिनट में आपको मार्केट नीचे तुरंत ही मार्केट खुलते ही नीचे चला गया था एक्चुअली। तो अभी देखिए पॉइंट जो मैं यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ, हमारी एक्सपेक्टेशन मार्केट से थी कि मार्केट में एक आपको बेरिश एक्सपायरी दिखेगी अगर मार्केट इस लेवल से नीचे जाता है, ठीक है। और मुझे भी लगा था कि मार्केट या तो थोड़ा साइडवेज यहाँ से चला जाएगा और फिर मार्केट डाउन साइड चला जाएगा, ठीक है। अब मुझे थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट तब आ रहा था जब मैंने मतलब BANKNIFTY, मैं जैसे मैंने आपको कल भी कहा था कि BANKNIFTY अच्छा आइडियल कैंडिडेट है मार्केट में ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि ये जो एक जोन है यहाँ से मार्केट अगर नीचे जाएगा तो फिर मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिल सकता है। परंतु Nifty देखेंगे ना तो Nifty आप ये जो जोन आप अगर आप देखेंगे तो निफ्ट BANKNIFTY यहाँ पर साइडवेज जा रहा था, परंतु आप देखेंगे कि Nifty यहाँ पर अपना अपसाइड पर मोमेंटम दे रहा था। देख रहे हैं अपसाइड पर बहुत तेज़ी से मोमेंटम दे रहा था यहाँ पर, ठीक है, अपसाइड मोमेंटम कर रहा था। तो मुझे लगा था कि यार अगर Nifty सपोर्ट नहीं करेगा ना तो BANKNIFTY फिर नीचे नहीं जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो <clears throat> एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ आपको कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना तो BANKNIFTY के पास और Nifty के पास ये बहुत अच्छा मौका था कि मार्केट एक बेरिश एक्सपायरी दे और बहुत नीचे साइड पर एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिले, ठीक है। तो आ, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी जब मार्केट पहले ही आधे घंटे में मार्केट फोर्टी वन थ्री हंड्रेड के आसपास आ रहा है तो फिर मार्केट इजीली मुझे लगा था कि ये लो पार कर जाएगा, फोर्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड वाला जो लो है ये मार्केट पार कर जाएगा और फिर मार्केट फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास मुझे लगा था कि पहुंचेगा। परंतु <clears throat> पॉइंट जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि मार्केट में end of the day buyers आ जा रहे हैं बार बार मार्केट को <clears throat> सेव करने के लिए, ठीक है। मार्केट में एक सेलिंग आया, फिर मार्केट ऊपर चला गया, फिर मार्केट में फिर से एक सेलिंग ट्राई हुआ, फिर मार्केट एंड ऑफ द फिर से मार्केट अपसाइड मोमेंटम कर गया, ठीक है। तो एक वॉलेटाइल टू आपको साइडवेज एक्सपायरी यहाँ पर देखने को मिली, वॉलेटाइल टू अप ट्रेंड एक तरह से कह सकते हैं हम लोग, एक्सपायरी आपको यहाँ पर देखने को मिली, ठीक है। Nifty में भी वैसे ही कुछ कुछ केस दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर ये समझ में आ रहा है हमें। तो कंक्लूजन मेरा ये है कि मार्केट अभी भी बुलिश है और मार्केट में बायर्स अभी मौजूद है जो मार्केट को ऊपर ले जाने की कोशिश में लगे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं वही से फिर से वही कहूँगा कि यहाँ से अगर मार्केट अपसाइड पर अपना हाई क्रॉस करता है तो फिर आपको यहाँ पर बाय करना चाहिए, ठीक है। बुलिश ट्रेड ही प्लान करनी चाहिए मेरे हिसाब से अभी बेरिश ट्रेड, क्योंकि आप देखेंगे ना तो आपको ये समझ में आएगा कि मार्केट अपने जो प्रीवियस जो लोज है ना उनको अपसाइड पर शिफ्ट करता जा रहा है, ठीक है। जो लोज हैं उनको अपसाइड पर मार्केट शिफ्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये एक अच्छा साइन होता है मार्केट में। तो यहाँ पर आपको मे बी एक ये ट्रेंड लाइन भी दिखाई देगी, एक ये इस तरह की, या तो ये बना लीजिए या फिर इस तरह की ट्रेंड लाइन दिखाई देगी। ट्रेंड लाइन बना लीजिएगा आप, <clears throat> ये आपको दिखाई देगी। एक दूसरा इंटरेस्टिंग मुझे जो आज एनालिसिस भेजा था वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। मुझे भेजा था एनालिसिस अंकुर जी ने। अंकुर ने अंकुर जी ने कहा कि बस आप आवरली चार्ट पर अगर देखेंगे तो आपको ये एक अपवर्ड चैनल दिखाई देगा, ठीक है। उसको मैंने ड्रॉ करने की भी मेरे इसमें कोशिश करी है मैंने। तो यहाँ पर मैं आवरली चार्ट पर जाता हूँ तो यहाँ पर भी आपको एक बुलिश चैनल दिखाई देगा। ये जो चैनल यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये चैनल आपको, ये बुलिश चैनल आपको समझ में आ रहा होगा कि मार्केट इस पर्टिकुलर चैनल में बजट वाले दिन यहाँ पर था, अपसाइड पर गया पहले, फिर नीचे आया है, फिर वापस मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। तो यहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ पर भी एक भी ये भी एक बुलिश इंडिकेशन दे रहा है कि मार्केट में बुल्स अभी मौजूद हैं, ठीक है। तो सिंपल सा मेरा आपसे यही कहना होगा कि यहाँ पर बुलिश ट्रेड ही प्लान करेंगे हम लोग। Open interest डिस्कस करने कोई बड़ा मतलब नहीं है क्योंकि आज ही तो आ, खड़ा हुआ है Open Interest. 18,000 यहाँ पर रेजिस्टेंस है और यहाँ पर 42,000 और इस पे 41,500 पर भी अच्छा खासा हुआ है। एफ आई अगर आप इंटरेस्टिंगली आज एफ I data में कुछ बड़ी एक्टिविटी नहीं दिखाई दे रही, आ, दिखाई दी। कॉल्स में थोड़ा बहुत यहाँ पर बाइंग हुआ है, फ्यूचर्स में कोई बाइंग नहीं, स्टॉक्स में कोई बाई नहीं, यहाँ पर कोई भी एक्टिविटी नहीं दिखाई दे रही। तो कुल मिला के जल्दी से मैं कवर अप करता हूँ कि सेलर्स मार्केट को नीचे लेना के लेके आने की कोशिश में हैं, परंतु बायर्स मार्केट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं बार बार। तो मार्केट एक बुलिश बिहेवियर दिखा रहा है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर हमें लॉन्ग रहना चाहिए, ठीक है। तो पोजिशनल के लिए कॉल स्प्रेड कर सकते हैं, पुट स्प्रेड कर सकते हैं आप लोग, bull call spread, bull put spread कर सकते हैं। और इंट्राडे में जैसे मार्केट हाई क्रॉस करेगा आ, अपने डे का, आज का अगर मार्केट जैसे हाई क्रॉस करे वैसे ही आप मार्केट में बाइंग प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो ठीक है। गैप अप गैप डाउन थोड़ा सा फिर आपको वही price action का इशू पड़ेगा, price action देखना पड़ेगा कि बस मार्केट में price action कैसा बन रहा है, छोटे टाइम फ्रेम पे आप देख लीजिएगा, ठीक है। आ, मतलब कुल मिला के कोई आ, बड़ा मैं ये नहीं कहूँगा कि कुछ खास आज आ, हुआ मार्केट में, आ, तो उस वजह से मैं ये कह रहा हूँ आपसे कि केवल अभी तो मुझे लगता है कि मार्केट में बुलिश रहना चाहिए। एक और छोटा इंडिकेशन हमें यहाँ से भी मिल रहा है कि जो dollar है, ठीक है, वो वीक होता हुआ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, रुपी स्ट्रांग होता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पर। तो यहाँ से मार्केट नीचे धीमे धीमे आ रहा है। तो अभी मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर आप साइडवेज टू डाउन ट्रेंड के लिए या तो प्लान कर सकते हैं मेरे हिसाब से, क्योंकि अब अगर वीकली चार्ट अगर आप देखेंगे ना तो एक पिक्चर परफेक्ट आपको रिजेक्शन कैंडल यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो कल मार्केट में अगर क्लोजिंग इसी के आसपास हो जाती है, यहीं कहीं पे मार्केट अगर क्लोजिंग हो जाती है, तो आपको एक परफेक्ट रिजेक्शन कैंडल दिखाई देगी जो कि ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट हो रही है। तो यहाँ से अगर मार्केट रिजेक्शन लेता है तो फिर ईजिली फिर आपको वापस यहाँ पर देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर कॉल सेलिंग करना एक अच्छी स्ट्रैटेजी हो सकती है। तो ठीक है, बस यही बात है।
बेसिकली मार्केट अभी बुलिश दिखाई दे रहा है। Nifty में भी अगर आप वीकली कैंडल देखेंगे ना तो वीकली कैंडल भी बहुत अच्छी बनती हुई यहाँ पर समझ में आ रही है कि वीकली कैंडल भी एक अच्छा शेप लेती हुई दिखाई दे रही है यहाँ पर। और BANKNIFTY में भी कि BANKNIFTY में बुलिश मोमेंटम आया और फिर मार्केट पॉज ले रहा है, हॉल्ट कर रहा है, फिर अपसाइड पर एक अच्छा मोमेंटम आपको नेक्स्ट वीक देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये था मेरा Nifty BANKNIFTY dollar का एनालिसिस। आई होप ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए और सेंसिबल के हिंदी चैनल को करिए सब्सक्राइब। उसी के साथ अपने कैपिटल को बचा कर ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, proper risk management, position sizing के साथ ट्रेड करो, ताकि आज ही नहीं कल भी ट्रेड कर पाओ। <laughs> और have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.